आज हम बताएँगे गाय को रोटी खिलाने के फ़ायदे। तो मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि जब कोई मैं धार्मिक वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। हिंदू धर्म में गाय को बहुत पूजनीय माना गया है, माता का दर्जा दिया गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गाय में 33 करोड़ देवी देवता वास करते हैं, जिसका सीधा मतलब है कि आप अगर गाय को रोटी खिलाते हैं तो 33 करोड़ देवी देवताओं को भी भोजन करा रहे हैं। गाय को रोटी खिलाने से घर परिवार के कई दुख दर्द दूर हो जाते हैं और सुख समृद्धि की वृद्धि होती है। तो आइए आज आपको हम बताते हैं कि गाय को रोटी खिलाने से क्या फ़ायदे हैं। गाय को हमेशा पहली रोटी खिलाना चाहिए। अगर आप अच्छा लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप रोटी में घी और गुड़ लगाकर गाय को खिलाएँ। कहा जाता है कि गाय को रोज़ाना रोटी खिलाने वाले व्यक्ति की मौजूदा पीढ़ियों के साथ साथ आने वाली पीढ़ियाँ भी पुण्य प्राप्त करती है और दुख दर्द से बचती है। लेकिन ध्यान इस बात का रखना है कि गाय को रोटी खिलाने से पहले उसे बैठा दें, क्योंकि बैठी हुई गाय को रोटी खिलाने से ज़्यादा लाभ मिलते हैं। गाय को रोटी के साथ गुड़ खिलाने से ज़रूरी काम पूरे हो जाते हैं, इतना नहीं आपके बिगड़े हुए काम भी बन जाएँगे। लेकिन इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है, बहुत खास होता है कि गाय को कभी भी सूखी और बासी रोटी नहीं खिलानी चाहिए। अगर आपके दरवाजे पर गाय आती है तो गाय को कभी भी भूखे पेट न जाने दे। दरवाजे पर आने वाली भूखी गाय को रोटी खिलाने से आपके कई कष्ट क्लेश दूर हो जाते हैं। यदि आपके घर में हमेशा अशांति और लड़ाई झगड़ा अगर होते रहता है तो दोपहर के समय बनने वाली पहली रोटी गाय को खिलाएँ। कोशिश करें कि दोपहर में खाना खाने से पहले गाय को रोटी ज़रूर खिलाएँ। अगर आप खाना खाने से पहले प्रथम रोटी आप अगर गौ माता को खिलाते हैं तो ऐसा करने से आपके घर में शांति का वास होगा और खुशियाँ लौट आएगी।